बेश लेप्टाप अंडर 15,000 तो हाई एवरीवान आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके एपने यूटूब चैनल आयांस के साथ में देखो 15,000 रुपे के प्राइज में रिसेटली इंडिया में काफी सारे निव लेप्टाप लाँच हुए है बट उनमें से कुछी ऐसे लेप्टाप है जिने हम अपने परपच के एकॉर्डिंग बाय कर सकते हैं 15,000 रुपे में जहां पर आप लोगो को क्रोम बुक ऑपरेटिंग सिस्टम वाले लेप्टाप देखने को मिलते हैं वहीं पर मैं आप लोगो अपरेटिंग सिस्टम विंडो आले लेप्टाप सी 15,000 रुपे के प्राइज में बताने वाला हूँ अगर आप लोग इन लेप्टाप को बाय करते हैं तो आप सबके लिए 100% बैलूप फार मनी रहने वाला है आप सबका एक भी रुपे बेश्ट नहीं जाने वाला है तो guys बिना किसी time best के चलिए वीडियो को start करते हैं वीडियो start करने स्पहले अगर आप लोग ने अवी तक अमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर दीजेगा ताकि याने वाले सबी लेटाप और computer से related deals के अब तक पहुंचते रहें तो चले गाइज video को स्टार्ट करते हैं तो guys जो कि गाइस काफी बेश्ट है यहाँ पर इस लफटाप में आप लोगो 14.1 इंचेस का यह अच्छी एंटीक लेट डिस्पले और ऑपरेटिंग सिस्टम बिंडो देखने को मिलने वाला है बिंडो इले बन हो में आप लोगो यहाँ पर प्री लोडेट देखने को मिल इसके साथ ही अगर बात कले इस लफट आपके रैम और श्टोरेज की इसमें आप लोगो DDR4 का 8GB का रैम और 256GB का SSD श्टोरेज देखने को मिलने वाला है जो कि गाइस इस प्राइज रेंज में आप लोगो काफी बेश्ट यहाँ पर देखने को मिलने वाला है इसके साथ ही अगर बात कले इस लफट आपके प्रोसेसर की इसमें आप लोगों Intel Cellar on Dual Core यान 4020 का प्रोसेसर यहाँ पर देखने को मिलने वाला है जो कि गाइस काफी बेश्ट है जिसका maximum frequency speed 2.8 GHz है इसके साथ ही आप लोगों के यहाँ पर सभी रिक्वाइर ports और jacks देखने को मिल जाए जाएंगे जितने भी रिक्वाइर ports और jacks है गाई सभी आप लोग यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे अगर बात कले इस लफट आपके weight and design की इसे thin and light design किया गया है और इसका weight about 1.2 kg है जो की गाइस काफी best है आप लोग इसे easily कहीं पर भी carry on कर सकते हैं अगर बात कले इस की इसमें आप लोग को up to 8 hour company की तरफ से battery backup दिया गया है बट मेरे इसाब से आप लोग को इसमें 5-6 घंटे का battery backup बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाएगा तो overall specification काफी best है अगर आप लोग इसे बाइक करना चाहते हैं लिंक आप लोग को description में देखने को मिल जाएगा की तरफ से Infinix Y1 Plus Neo और इसका current price 17,990 रुपय है बट गाइस यहापर कुछ offer चल ला है अगर आप लोग offer के साथ में इस laptop को buy करेंगे तो आप लोग के यहापर कुछ discount देखने को मिल जाएगा जिसके वाज़से आप लोग के laptop लगभख 15,000 रुपय के price में बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाएगा तो गाइस काफी best laptop है और इस वीडियो का सबसे best laptop है गाइस अगर बात कले इस laptop के specification की इसमें आप लोगो 15.6 इंचेस का full HD IPS टेकनोलाजी वाला anti-led display और operating system window देखने को मिलने वाला है बिंडो 11 home आप लोग हैं पर pre install देखने को मिल जाएगा इसके सा आप लोग यहां पर सी 15,000 रुपे के प्राइज में 4GB का रहें और 128GB का SSD storage देखने को मिलने वाला है इसके साथी अगर बात कले इस laptop के processor की इसमें आप लोगों Intel Cellarone Quad Core या 5100 का processor देखने को मिलने वाला है इसका maximum frequency speed 2.8 GHz है जो की गाइस काफी best है इसके साथी आप लोग यह आप पर सभी require ports और jacks देखने को मिल जाएंगे जितने भी require ports और jacks है इस सभी आप लोग को इस laptop में देखने को मिल जाएंगे अगर बात कले इस laptop के weight and design की इसे thin and light design किया गया है और इसका weight about 1.7 kg है जो की गाइस काफी best है आप लोग इसे easily कहीं पर भी carry on कर सकते हैं अगर ब आसानी से देखने को मिल जाएगा तो overall specification काफी best है अगर आप लोग इसे पाए करना चाहते हैं लिंक आप लोग को description में देखने को मिल जाएगा आप लोग वहां से जाकर checkout कर सकते हैं नेक्स लेटाफ है गाइस चुवी Intel Celeron Dual Core और इसका current price 16,990 रुपए है यहापर गाइस कुछ offer चल ला है अगर आप लोग offer के साथ में इसे buy करेंगे तो आप लोग के लेटाफ लगबग 15,000 रुपए के price में बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाएगा जो की गाइस काफी इसमें आप लोगो 14.1 इंचर का full HD IPS टेकनोलाजी वाला anti-light display और operating system बिंडो देखने को मिलने वाला है बिंडो 11 home आप लोग यहाप पर pre-install देखने को मिल जाएगा इसके साथ ही अगर बात कलेश लेटाप के RAM और storage की इसमें आप लोगो DDR4 का 8GB का रहें और 256GB का SSD storage देखने क देखने को मिलने वाला है जो कि का इसके साथ ही अगर बात कलेश लेटाप के प्रोसेसर की इसमें आप लोगों इंटेल सेलर और डूल को यान 4020 का प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है जिसका maximum frequency speed 2.8 GHz है इसके साथ ही आप लोगों यहाप इंटेल इंटीग्रेटेटेड वेल्डी ग्राफिंग मेमरी भी देखने को मिल जाएगा अगर बात कलेश लेटाप के वेट एंट डिजाइन की इसे थीन है लाइट डिजाइन किया गया है और इसका वेट अवाट 1.3 kg है जो की गाइस काफी बेच्ट है आप लोग इसे कहीं पे भी carry-on कर सकते हैं इस ले अगर बात कलेश लेटाप के बैटरी वेकप की इसमें आप लोग को आप टू नाइन हावर कंपनी की तरफ से बैटरी वेकप दिया गया है बड़ मेरे इसाब से आप लोग इसमें 5-6 घंटे का बैटरी वेकप बहुती आसानी से देखने को मिल जाएगा तो ओरल अगर आप लोग को डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा आप लोग वासे जाकर चेक आउट कर सकते हैं अगर आप लोग को वीडियो थोड़ा वोदी पसंद आयर है अगर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जहुर से कर दिजेगा ओके गाइस मि